हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। और जैसा कि हम लोग जर्नल एंट्री सीख रहे हैं, आज के इस, इस क्लास में हम लोग देखने वाले हैं treatment of payment on personal and expense account. ठीक है, तो इसमें देखिए मैंने दो क्वेश्चन लिखा है लिखा है। एक payment sorry paid rupees five hundred to Rahul, है ना। तो यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन जो है वो भी मैं पढ़ देता हूँ, paid five hundred to Varun for his salary. ठीक है, दोनों में नाम है, मगर बात समझिए कि यहाँ पे राहुल को हम पैसा दे रहे हैं। किसको दे रहे हैं? राहुल को। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि when payment is made to a person against amount due, मतलब राहुल का पाँच सौ रुपया बाकी था और ये हम उसको payment कर रहे हैं। ठीक है, हो सकता है राहुल से हम लोग कुछ सामान खरीदे हो। ठीक है, तो इस जगह में क्या होगा कि क्रेडिटर का अकाउंट खुलेगा, मतलब इसका जनरल एंट्री अगर मैं करूँगा तो कुछ इस प्रकार से होगा। देखिए, राहुल अकाउंट डेबिटेड साइड में हम लोग यहाँ पे दिखा देंगे इसका जो पैसा है, और यहाँ पे टू कैश अकाउंट, और यहाँ पे कैश अकाउंट हमारा क्या हो जाएगा, क्रेडिट साइड चल जाएगा। बात समझ में आया होगा। लेकिन अनदर वे में यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे भी एक नाम मिल रहा है हम लोगों को और इसको भी हमको पैसा देना है, मगर देखिए यहाँ पे ये एक्सपेंस है, हम लोग इसको सैलरी पेड कर रहे हैं। तो जब कोई एक्सपेंस मिलता है तो उस, उस समय उस बंदा का नाम हम लोग नहीं अकाउंट ओपन करते नाम से, हम लोग एक्सपेंस का नाम से अकाउंट को ओपन करते हैं। जैसे यहाँ पे सैलरी अकाउंट ओपन होगा और फिर हम लोग डेबिट साइड में यहाँ पे पाँच सौ रुपया दिखा देंगे और फिर यहाँ पे टू कैश करके हम लोग दिखा देंगे कि कैश हमारा क्या हुआ है, क्रेडिट हुआ है पाँच सौ रुपया। ठीक है, I hope आप सबको समझ में आया होगा। ठीक है ना। अब नीचे इसी प्रकार से देखिए treatment for receipt on personal and income. तो यहाँ पे भी अगर किसी बंदे से पैसा मिल रहा है, वो मेरे को पैसा मतलब उसका मेरे को देना था उसको, तो हम लोग क्या करेंगे, उस बंदे का अकाउंट खोलेंगे। और मान लीजिए अगर कुछ एक्सपेंस है और उसके हिसाब से हम किसी बंदे को payment कर रहे हैं तो हम एक्सपेंस का अकाउंट खोलेंगे, ना कि बंदे का। फॉर एग्जांपल यहाँ पे भी मैं दो क्वेश्चन के जरिए आपको समझाऊंगा। पहला क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि receipt eight hundred from Tarun on account तो इसका अगर मैं एंट्री पास करूँ तो यहाँ पे देखिए क्या होगा कि तरुण का अकाउंट ओपन होगा, ठीक है, क्योंकि तरुण से हम लोग पैसा ले रहे हैं, हम लोग का कुछ यहाँ पे इसको आज हम लोग क्या ट्रीट कर रहे हैं, देखिए डेप्टर ट्रीट कर रहे हैं, ऐसा सोच लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, cash account to Tarun account, और कैश मिल रहा है तो डेबिट साइड आठ सौ रुपया, और यहाँ पे तरुण हम लोग यहाँ दिखा देंगे आठ सौ रुपया, ठीक है, कि तरुण के द्वारा मिल रहा है ना। अब दूसरा क्वेश्चन मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, देखिए क्वेश्चन में फ़र्क क्या आ रहा है। यहाँ पे क्वेश्चन में लिखा गया है रिसीव्ड 800 फ्रॉम तरुण। यहाँ पे भी हम लोग तरुण नाम का कोई बंदा से payment पैसा ले रहे हैं, मगर एज कमीशन, एज कमीशन, तो यहाँ पे ये क्या है, ये हमारा इनकम है, this is our income. तो यहाँ पे हम अपना जो इनकम जिस चीज़ का हो रहा है उसका अकाउंट खोलेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा cash account to commission account, जो एक्सपेंस हो रहा था उसका अकाउंट हम लोग खोलेंगे, ना कि इस बंदे का, ठीक है। तो यहाँ पे डेबिट साइड में दिखा दूंगा 800 और क्रेडिट साइड यहाँ मैं दिखा दूंगा 800, ठीक है। तो देखिए अभी मैं आपको और अच्छा से समझा रहा हूँ दोनों एंट्री। तो अगर मान लीजिए कि पहला जो क्वेश्चन था, पहला क्वेश्चन क्या मैं ऐसे ही समझा देता हूँ। देखिए अब ये हमारा बिजनेस है ना, ये हमारा बिजनेस है, ठीक है। और क्या हुआ कि हम अगर सेल किए, हम अगर सेल किए राहुल को, ठीक है, और ये जो सेल था मेरा, मान के चलिए कि क्रेडिट सेल था, क्या सेल था ये, क्रेडिट सेल था। तो जब हम इसका एंट्री करेंगे, जब हम इसका एंट्री करेंगे तो क्या होगा, हम लोग यहाँ पे क्या दिखा देंगे, राहुल अकाउंट डेबिट दिखा देंगे। इधर में हम लोग क्या दिखा देंगे, राहुल अकाउंट, और डेबिट साइड में हम दिखा देंगे 2000। 2000 में मान के चलिए कि जो सेल कर रहा था मैं 2000 का सेल कर रहा था, ठीक है। और यहाँ पे टू सेल अकाउंट में दिखा दूंगा, to sale account credit side में यहाँ पे मेरा 2000 का सामान इसको हम लोग बेचे। तो अब एक बात बताइए कि राहुल से क्या मैं ये पैसा लिया हूँ, नहीं लिया हूँ ना। तो जब राहुल मेरे को payment करेगा, जब राहुल मेरे को payment करेगा तो एंट्री हमारा क्या होगा, उस वक्त हमारा एंट्री होगा कैश अकाउंट हमारा डेबिट हो रहा था, इस वक्त डेबिट होता अगर वो मेरे को कैश payment कर देता तो, मगर अभी कैश payment नहीं कर रहा था तो कैश की जगह में उसका नाम आ गया था। अब वो जब मेरे को payment कर रहा है तो कैश में मेरा कितना पैसा आ जा रहा है, दो हज़ार। और भैया पैसा दे कौन रहा है मेरे को, राहुल। तो यहाँ पे मेरे को लिखना पड़ेगा टू राहुल, और यहाँ पे मैं इसको दिखा दूंगा क्रेडिट साइड में, ठीक है ना। अब देखिए अब क्या हो सकता है कि जैसे सैलरी वगैरह जो होता है या फिर इनकम होता है, ठीक है, या फिर रेंट हम लोग रिसीव कर रहे हैं। मान लीजिए कि ये मेरा बिज़नेस है, ठीक है, और मेरे पास एक बिज़नेस का ही कुछ है, दुकान है या कुछ भी है, मान के चलिए बिज़नेस से ही ताल्लुकात रखता है, और यहाँ पे एक बंदा है, ठीक है, इसका नाम भी राहुल है, इसका नाम भी राहुल है, ये भी मेरे को पैसा दे रहा है, मगर ये मेरे को क्या कर रहा है, इस दुकान का रेंट दे रहा है। सोचिए क्या कर रहा है, ये रेंट पेड कर रहा है। तो अब क्या होगा, अभी मेरे को उस बंदे का नाम से मतलब नहीं है, क्योंकि मैंने एक expense account मैंने खोल के रखा होगा, रेंट अकाउंट। तो अब मैं पैसा जब उससे लूँगा तो क्या होगा, मैं दिखाऊंगा कैश अकाउंट डेबिटेड, जितना भी रेंट मैं ले रहा हूँ उससे, चाहे दो सौ रुपया तीन सौ रुपया, तो मैं यह दो सौ ही कर देता हूँ, दो सौ रुपया, ठीक है ना। टू यहाँ पे राहुल नहीं लिख करके हमको लिखना होगा रेंट यहाँ पे रिसीव्ड। देखिए हम मेरे अपना बुक का एंट्री कर रहा हूँ, तो इसीलिए ये, ये जो पेड कर रहा है ये मेरे लिए क्या होगा, रेंट रिसीव्ड होगा, मेरे लिए क्या होगा, रेंट रिसीव्ड होगा, है ना, रिसीव्ड होगा, और ये मैं क्रेडिट साइड दिखा दूंगा, ठीक है। सेम उसी प्रकार से देखिए जो नेक्स्ट हम लोग देखे थे, वो सबसे पहले ऊपर जो देखे थे तो payment का भी उसी प्रकार हो रहा था, ठीक है ना। चलिए अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है, देखिए इसका एंट्री हम लोग करेंगे। जैसे कि पहला क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, ध्यान से देखिए, cash paid to Rahul, cash paid to Rahul, कितना रुपया, इतना रुपया। तो यहाँ पे राहुल को हम लोग कैश पेड कर रहे हैं, मतलब हो सकता है कि राहुल से हम लोग कुछ सामान वगैरह लिए हो, जो भी है, ठीक है। यहाँ ये एक्सपेंस नहीं है, इनकम के हिसाब से नहीं होगा। यहाँ पे ये हमारा बंदा से पहले ही डील हो चुका है, ऐसा समझ लीजिए। तो यहाँ पे क्या होगा, राहुल का अकाउंट खुलेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे राहुल, और यहाँ पे हम लोग लिख देंगे कैश पेड। तो यहाँ पे कैश हमारा घट रहा है, तो यहाँ पे कैश तो कहाँ जाएगा, क्रेडिट साइड। और यहाँ पे डेट, तो यहाँ पे डेट क्या था, कौन सा ईयर था, ये आपका 2023, तो मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ 2023 और यहाँ पे मार्च एक, ठीक है। तो Rahul account to cash account, और यहाँ पे पर्टिकुलर लिखना था, लिख देता हूँ मैं, और यहाँ पे एल एफ, यहाँ पे डेबिट अकाउंट, यहाँ पे क्रेडिट अकाउंट, डेबिट अमाउंट सॉरी, और उसके बाद अब यहाँ पे मैं अमाउंट लिख देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे नाइन फोर ज़ीरो ज़ीरो आ जाएगा और यहाँ पे नाइन फोर ज़ीरो ज़ीरो आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या हो रहा था, रेंट पेड किया जा रहा था, रेंट एक्सपेंस है तो रेंट का अकाउंट होगा, खुलेगा, और पेड किया जा रहा है तो भाई जाहिर सा बात है कि यहाँ पे क्या होगा, रेंट आएगा, ठीक है, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू कैश, ठीक है। रेंट पेड कर रहा हूँ मैं, यहाँ रेंट पेड अकाउंट लिख देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे डेट कितना था, मार्च दो या चार था शायद, कितना था, हम्म, मार्च दो था, ठीक है, तो दो ही लिख देता हूँ मैं यहाँ पे। और यहाँ पे अमाउंट कितना था, चार हज़ार पाँच सौ, यहाँ पे भी चार हज़ार पाँच सौ। अब देखिए क्या हो रहा है, कैश रिसीव कर रहे तो कैश तो डेबिट साइड जाएगा, किससे रिसीव कर रहे हैं, परवेज से, तो परवेज का नाम आएगा, तो यहाँ पे हम लोग क्या दिखा देंगे, कैश अकाउंट, ठीक है। पैसा कितना रिसीव कर रहे हैं हम लोग, ये डेबिट साइड आ जाएगा पाँच हज़ार रुपया, पाँच हज़ार, और किससे रिसीव कर रहे हैं, परवेज से, तो यहाँ पे आ जाएगा टू टू परवेज, ठीक है, और यहाँ हम लोग दिखा देंगे पाँच हज़ार, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डेट देना था, तो यहाँ डेट दे देते हैं हम लोग, कितना डेट दिया हुआ यहाँ पे, दस, ठीक है। देखिए फिर अब नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला, इंटरेस्ट रिसीव कर रहे हैं हम लोग, मतलब इंटरेस्ट रिसीव कर रहे तो कैश अकाउंट क्या होगा, डेबिटेड होगा, तो यहाँ कैश अकाउंट हमारा क्या होगा, डेबिटेड होगा। कितना पैसा आ रहा है कैश में, तो यहाँ पे आ रहा है आपका सात हज़ार, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा सात हज़ार, ठीक है। और ये पैसा कहाँ से आ रहा है, तो देखिए इंटरेस्ट रिसीव हो रहा है, मुकुल से मिल रहा है, मगर हम लोग क्या कर रहे हैं, इंटरेस्ट रिसीव एक्सपेंस है, तो यहाँ पे इंटरेस्ट रिसीव का अकाउंट खुलेगा, तो टू इंटरेस्ट, ठीक है, और यहाँ पे हम लोग सात हज़ार लिख देंगे। उसके बाद में आप टोटल कर दीजिएगा, इधर अगर टोटल करेंगे तो आपका इतना अमाउंट आएगा, और इधर अगर आप टोटल करेंगे तो आपका इतना आएगा। तो I hope कि आज का क्लास आप सबको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया हो तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा, और इससे रिलेटेड कोई भी डाउट्स हो तो प्लीज़ कमेंट के माध्यम से मुझसे पूछना ना भूलिएगा।